करोना खतम नहीं हुआ अनलोक टू का मतलब यह नहीं कि करोना खतम हुआ रात में दस बजे के बाद सुबा पांच बजे तक अभी भी करफू है जान बचाना है पूरी दुनिया तबाह हो गई अमेरिका ढह गया इंगलेंड ढह गया जर्मनी इटली चाइना बड़े बड़े देश भस्त हो गए इंदुस्तान एक सो तीस करोड की आबादी वाला देश बारव कोड़ा के लिए वियार में रोज बढ़ता जा रहा है पर सुट पोने तीन सो लोग हो गए पॉजेटिव जान बचाने का एक ही तरीका है मास को हमे दोनों ना कच्छेद और मुख तीन को हमेशा घख कर रखेंगे करोना से पीडित होने की संभावना बहुत कम है और भीड में तो बिल्कुल नहीं साधी व्याह में देख रहे हैं लोग सेक्डों की संख्या में पाली में क्या हुआ एक सो लोग पोजेटिव करोना एक साध में हजारों लोग को फैला देंगे भीड में तो जाना ही नहीं है और बड़े दुख की बात है इसी कारण देखें इद की नमाज घर में हुई सारी मस्जिदें बंद हो गई सारे मंदिर बंद हो गए खोला गया था लेकिन बाबा धाम का कामरियां वाला जल हम लोग नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसमें लाखों की भीड होती है और करोना जिस तरह से फैल रहा है लाखों आदमी की जान खत्रे में पड़तकती है इसलिए हाथ जोड़ करके निविद्धन करता हूं घर में भगवान सीव की आराथ ना करें अर्चना करें वो तो अधरदानी है आप घरदय से सद्धा से भगवान सीव का स्मरण करें उनसे प्रात्ना करें कि करोना का संक्ट दूर हो घर में रहें सुरक्षित रहें भीड में ना जाएं और हमेशा मुह ठक करके रहें मास्क जरूरी है गंची से या मास्क से बिना मुहना ठके बाहर नहीं निकलना है हाथ को साफ सुतरा रखना है भीड में तो जाना ही नहीं है अनवस्यक मुमिंट भी नहीं करना है यह मिल बात को आप ध्यान में रखेंगे आप सब मेरा बहुत बहुत प्रणा